Good morning students, BA first year philosophy की क्लास में हम हमारा पहला पेपर भारतीय दर्शन पढ़ रहे हैं और इसमें हम हमारे आस्तिक दर्शनों में जो आखिरी दर्शन है वेदांत दर्शन, उसके दूसरे दार्शनिक रामानुजाचार्य को पढ़ रहे हैं और उनके दर्शन विशिष्टाद्वैतवाद को पढ़ रहे हैं कि मतलब रामानुज विशिष्ट रूप से अद्वैत की सत्ता को स्वीकार करते हैं, मतलब विशिष्ट रूप से एक ही तत्व की सत्ता को स्वीकार करते हैं और वो एक तत्व है ब्रह्म, उसे ईश्वर भी कह सकते हैं। तो हमने पिछली क्लासेस में ये पढ़ा कि रामानुज ब्रह्म के बारे में क्या बताते हैं, रामानुज चित्त तत्व के बारे में क्या बताते हैं, अचित तत्व के बारे में क्या बताते हैं, जगत विचार उनका क्या है। आज हम पढ़ेंगे रामानुज का बंधन और मोक्ष का विचार। रामानुज यही मानते हैं, जैसे सभी भारतीय दार्शनिक एक साथ ये स्वीकार करते हैं, मतलब सभी इस मामले में एकमत है कि बंधन का मूल कारण अज्ञान या अविद्या है, कि जब व्यक्ति को आ, सही ज्ञान नहीं होता, वस्तुओं के वास्तविक स्वरूप का ज्ञान नहीं होता, अपने वास्तविक स्वरूप का ज्ञान नहीं होता, जगत के वास्तविक स्वरूप का ज्ञान नहीं होता, जगत की विभिन्न वस्तुओं और स्वयं के स्वयं के और अन्य मनुष्यों के संबंधों के वास्तविक स्वरूप का बोध नहीं होता, तो व्यक्ति बंधन में होता है और ये बंधन उसके दुख का मूल कारण है। जैसे इसको हम एक बहुत छोटे से एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए कि ये जितनी भी वस्तुएँ हैं जिनका हम इस्तेमाल करते हैं, अगर हम इनसे बहुत ज़्यादा अटैच फील करेंगे तो हमारे मन में उनके प्रति हमेशा उनकी फ़िक्र रहेगी। अगर हम हमेशा उनकी फ़िक्र करेंगे तो हम दूसरे काम में अपना ध्यान नहीं लगा सकते। और कुछ भी समय के लिए जैसे माता पिता का संतान के प्रति मोह बहुत ज़्यादा हो जाता है तो बहुत ज़्यादा होता ही है, तो वो संतान की सफलता असफलता को अपनी सफलता असफलता मान लेते हैं, क्योंकि संतान और माता पिता माता पिता संतान को अपने से अलग नहीं मानते, मानते हैं कि ये मेरा ही विस्तार है। जबकि ये बात भी सत्य है कि संतान भी एक स्वतंत्र अस्तित्व है, माता पिता उससे अलग है। लेकिन अगर वो उसमें प्रेम तो है, लेकिन अगर वो प्रेम अत्यधिक मोह में बदल जाता है तो इससे संतान के विकास में बाधा उत्पन्न होती है और उनके रिश्तों में भी दिक्कत आती है। तो इसका मूल कारण भी हम अज्ञान मान सकते हैं। तो कुल मिलाकर अज्ञान दुख का मूल कारण है, जिसे बुद्ध ने भी बताया था, बाकी लोग भी स्वीकार करते हैं। और इसी दुख की वजह से व्यक्ति जो पीड़ाएँ झेलता है, इसी अज्ञान की वजह से भी वो कई तरीके के कर्म करता है जो स्वार्थ के वशीभूत होकर करता है। मतलब उसके कामनाएँ होती है बहुत सारी, उन कामनाओं के पीछे उसका अपना हित होता है, उसका हित, उसके परिवार का हित, उसके मित्रों का हित। मतलब वो व्यक्ति एक छोटी सी दुनिया अपनी बना लेता है, उसी दुनिया में रहता है और उन्हीं लोगों का हित चाहता है। उस दुनिया से बाहर के लोगों के प्रति उसको कुछ खास लगाव, स्नेह या फिक्र नहीं होती।
तो वो अपने उसी घेरे के अंदर रहना पसंद करता है। तो ये एक संकीर्ण दृष्टि जो व्यक्ति में होती है, इसका मूल कारण भी अज्ञान है। वो ये नहीं देख पाता कि जितने भी तरीके के जीव इस धरती पर हैं, उन सब में चेतना है और उन सबको पीड़ा का अनुभव होता होगा। तो ये कुल मिलाकर ये जितने भी ये व्यक्ति में संकीर्ण दृष्टि का होना, मोह का होना, लालच का होना, क्रोध का होना, ईर्ष्या का होना, ये सभी कारण, इस, इन सब का कारण है अज्ञान, अविद्या। और इसे खत्म करने का जो तरीका है वो हमारे सभी दर्श, दर्शन में या दार्शनिकों ने अलग अलग बताया है। ठीक है, हालाँकि सबका तरीका तीन ही तरीके के मार्ग में सभी के मोक्ष के मार्ग को हम शामिल कर सकते हैं। एक ज्ञान मार्ग होता है, एक भक्ति मार्ग होता है और एक कर्म का मार्ग होता है। जैसे मीमांसा सबसे ज्यादा जोर कर्म मार्ग में देते जाइए, कहते हैं कि ज्ञान प्राप्ति करने के लिए या मोक्ष प्राप्त करने के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण चीज है वो है कर्म करिए। और कर्म कौन से करिए? वो कहते हैं वेदों में जो कर्म बताए गए हैं वो कर्म करिए, क्योंकि वेदों में बताए गए कर्म ही धर्म है और उसमें जिन कर्मों के लिए मना किया गया है वो अधर्म है। इसके अलावा ज्ञान मार्ग को सबसे ज्यादा सपोर्ट करने वाले हैं, इससे पहले हमने शंकराचार्य को पढ़ा। शंकराचार्य बनते हैं कि व्यक्ति मोक्ष अपने निजी प्रयत्नों से ही प्राप्त कर सकता है, मतलब हर व्यक्ति को मुक्त होने के लिए या अपनी आत्मा के वास्तविक स्वरूप को समझने के लिए एफर्ट्स करने होंगे और ये उसे अपने प्रयत्न से करना होगा और ये ज्ञान मार्ग से होगा। वो ये मानते हैं कि कर्म इंपॉर्टेंट है, कि वेदों में जो कर्म बताए गए हैं वो करने चाहिए, इससे व्यक्ति की ये कहते हैं चेतना का परिष्कार होता है और भक्ति से भी उसका ईश्वर में ध्यान केंद्रित होता है। लेकिन ये दोनों अपने आप में नाकाफी है। जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है ज्ञान। वो वेदांत के अध्ययन से आएगा, व्यक्ति के खुद के चिंतन से आएगा और वो ज्ञान से ही मोक्ष प्राप्त कर सकता है। लेकिन रामानुज भारतीय दार्शनिकों में एक ऐसा दार्शनिक है जो ये कहता है कि ज्ञान मार्ग और कर्म मार्ग महत्वपूर्ण है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है भक्ति मार्ग। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि भारत में भक्ति परंपरा की शुरुआत ही रामानुजाचार्य से मानी जाती है, जो कि दक्षिण के एक दार्शनिक थे, एक ऋषि थे। तो रामानुज ये कहते हैं कि सबसे पहले जिसे मोक्ष प्राप्त करना है उसके लिए जरूरी है कि वो निष्काम कर्म करे। निष्काम कर्म क्या होता है? आप एथिक्स पढ़ रहे होंगे, उसमें बताया गया होगा कि जब व्यक्ति बिना कामना के कर्म करता, मतलब उसमें कोई इच्छा नहीं होती या अपने स्वार्थ के वशीभूत होकर जब वो कार्य नहीं करता, उसे निष्काम कर्म कहते हैं। या फिर वो कर्म तो करता है लेकिन उस कर्म के फल की इच्छा नहीं रखता, इसे कहते हैं निष्काम भाव से कर्म करना, कि फल चाहे जैसे भी होंगे वो व्यक्ति उन्हें स्वीकार करता है। तो वो फल की इच्छा कब नहीं करेगा? जब वो सदैव पर उपकार के लिए या दूसरों के कल्याण के लिए, मानव के कल्याण के लिए ही कार्य करेगा। हम लोग जब कर्म करते हैं, जैसे आप विद्यार्थी हैं, आप लोग पढ़ते हैं, तो आप ये उम्मीद करते हैं कि हमारे अच्छे नंबर आए। हम, आप सभी ने कोई व्यवसाय अपने लिए सोच रखा होगा, कोई नौकरी अपने लिए सोच रखी होगी, वो भी आप लोग करना चाहते हैं।
तो उसके लिए आप कर्म करते हैं और फिर उसके हिसाब से आप फल चाहते हैं कि मैंने इतनी पढ़ाई की तो मेरे इतने परसेंटेज आए। ठीक है? तो ये तो हमारे जैसे सामान्य व्यक्ति हैं, लेकिन अगर हम निष्काम भाव से कोई कर्म करें, मान लीजिए इसी को कि हम पढ़ाई करते हैं तो हमें इतनी परसेंटेज चाहिए, इसे हम इस तरीके से देखें कि हम पढ़ाई करेंगे तो इससे हमें कुछ सीखने को मिलेगा। जितना पढ़ेंगे उतनी परसेंटेज तो मिल ही जाती है, लेकिन कई बार मान लीजिए वो कम रह जाती है तो इसमें दुखी होने के बजाय हमें ये सोचना चाहिए कि हमने कुछ सीखा। तो ये निष्काम भावना होती है, निष्काम भाव से काम करने का मतलब यही होता है कि हम अपनी पूरी सामर्थ्य से काम करें, लेकिन उसके फल जो भी हैं, अगर वो हमारी आशा के अनुरूप नहीं है या हमारी आशा से कम है तो भी हम दुखी होने के बजाय उसी तत्परता, उसी सामर्थ्य से फिर से अपने कर्मों को शुरू करें। तो ये वो सबसे पहले यही कहता है कि हमें निष्काम भाव से कर्म करने चाहिए। इसके लिए हम मीमांसा का अध्ययन कर सकते हैं, ऐसा रामानुज कहते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि मीमांसा दर्शन में बताए गए हैं कि किस तरीके के कर्म करने चाहिए, नहीं करने चाहिए, और अगर गलत काम कर दे तो हमें कौन से प्रायश्चित कर्म करने चाहिए, निषिद्ध कर्म है जो हमको नहीं करने चाहिए। तो वो ये कहते हैं कि सबसे पहले ज़रूरी है कि वो जिसको भी मोक्ष की इच्छा है, जिसे मोक्ष की इच्छा होती है उसे मुमुक्षु कहा जाता है। तो मुमुक्षु को सबसे पहले मीमांसा का अध्ययन करना होगा, और जब वो मीमांसा का अध्ययन कर लेगा उसके बाद उसे वेदांत का अध्ययन करना है। वेदांत मतलब उपनिषदों का अध्ययन करना है, या वो हम ये कह सकते हैं कि वो ये बताना चाहते हैं कि उसे इस बात का अध्ययन करना होगा कि शरीर और आत्मा एक दूसरे से अलग है। इस चीज़ का अध्ययन करना उसके लिए बेहद ज़रूरी होगा। वो ये जाने कि मैं और संसार की बाकी सारी वस्तुएँ एक दूसरे से अलग है। वो अपनी आत्मा के वैशिष्ट्य को पहचाने और अपने आई को, अपनी चेतना को बाकी वस्तुएँ जो अचेतन है या कम चेतन है या अन्य चेतन है, उनसे अपने आप को पृथक करना सीखे। इससे वो आत्मा पर कंसंट्रेट कर पाएगा कि वो उस आत्मा क्या है। रामानुज कहते हैं कि आत्मा में चेतना होती है और ये उसका आवश्यक गुण है। मतलब आत्मा मतलब आत्मा के बारे में जब भी सोचेंगे तो चेतना के बारे में सोचेंगे ही सोचेंगे, तो आत्मा में चेतना का गुण होता है। तो जब व्यक्ति मीमांसा दर्शन का अध्ययन कर लेता है और मतलब वेदांत का अध्ययन कर लेता है कि वो ये जान लेता है कि आत्मा शरीर से अलग है, उसके बाद भी जरूरी नहीं है कि वो मोक्ष प्राप्त कर ले। मोक्ष प्राप्त उसे तभी होगा जब उस पर ईश्वर की कृपा होगी। ये जो ईश्वर की कृपा है ये भक्ति है। या फिर हम भक्ति को और आगे मैं डिफाइन करूँगी कि भक्ति क्या है। यहाँ पे रामानुज कहते हैं कि आप कितने भी प्रयत्न करिए, लेकिन जब तक ईश्वर आपसे प्रसन्न नहीं होगा या ईश्वर के प्रति आप पूरी तरीके से समर्पण भाव नहीं रखेंगे, ईश्वर में पूरी तरीके से आस्था नहीं रखेंगे, तब तक आपकी मुक्ति संभव नहीं हो सकती। और जब व्यक्ति मुक्त हो जाता है तो जैसे मैंने पिछली क्लास में बताया था कि उसको ईश्वर के दर्शन होते हैं और ये बहुत अल्पकाल के लिए होते हैं। जैसे ही अल्पकाल के लिए उसे ईश्वर के दर्शन होते हैं, उसे वो ईश्वर अपने अंदर दिखाई देने लगता है और उसकी आत्मा ईश्वर के सादृश्य हो जाती है, ईश्वर जैसी हो जाती है लेकिन ईश्वर नहीं होती। भक्त और उसके ईश्वर पे, उसके आराध्य में सदैव भेद रहता है। अब अगर हम ये जानने की कोशिश करें भक्ति क्या है, तो हम ये बता सकते हैं कि भक्ति का मतलब है ईश्वर के स्वरूप के संबंध में निरंतर प्रेमपूर्ण, पूरी समर्पण से, पूरी आस्था से चिंतन करना, उसके गुणों के बारे में सोचना और अपने सारे कर्मों को उसे डिवोटेड कर देना। मतलब उसे अपने सारे कर्मों को ईश्वर को डिवोटेड कर देना, समर्पित कर देना कि मैं ये काम कर रहा हूँ क्योंकि ईश्वर चाहता है, इसका ये नतीजा मुझे मिल गया, मतलब ये ईश्वर भी चाहता था। मतलब अपने कर्मों के केंद्र में, अपनी कामनाओं के केंद्र में, अपने ज्ञान के केंद्र में सदैव ईश्वर को रखना ही भक्ति का मूल है। अब भक्ति क्यों उत्पन्न होगी किसी में? तो शंकर रामानुज कहते हैं कि भक्ति के उत्पन्न होने का कारण भी ज्ञान होगा। जो व्यक्ति ज्ञानवान होगा वो ही भक्ति कर सकता है। क्यों? क्योंकि उसे पता रहेगा कि सबसे महत्वपूर्ण अगर कुछ है तो वो है ईश्वर। तो हमें उसी की शरण में जाना चाहिए, उसी के अनुसार कार्य करने चाहिए। क्योंकि जो अज्ञानी व्यक्ति होगा रामानुज के अनुसार, उसे नहीं पता कि ईश्वर की महत्ता क्या है, ईश्वर कितना महत्वपूर्ण है। तो ज्ञान कारण है भक्ति का, या फिर ज्ञान अधिष्ठान है भक्ति का। अधिष्ठान मतलब वो एक आधार है, भक्ति का आधार ज्ञान है। अब यहाँ पर भक्ति को दो भागों में रामानुज ने बांटा है। एक को उसने साधन भक्ति या उपाय भक्ति कहा है, दूसरे को पराभक्ति कहा है। और ये साधन भक्ति का मतलब है कि जब आपको ये तय करते हैं कि मुझे ईश्वर के दर्शन करने हैं, तो इसके लिए आप आत्मावलोकन करते हैं। आत्मावलोकन करने के लिए ये जरूरी होता है कि आप जितने भी दुर्गुण अपने अंदर है उन सबको हटा के अपनी चेतना का परिष्कार करें और ये देखें कि मेरे लिए क्या महत्वपूर्ण है और क्या महत्वपूर्ण नहीं है। जब वो आत्मावलोकन करता है और इसके लिए तैयार होता है तो वो साधन भक्ति होती है। साधन भक्ति से उत्पन्न होती है पराभक्ति, जब उसे ईश्वर का दर्शन हो जाता है। जैसे उसे ईश्वर के दर्शन होते हैं, वो कम वक्त के लिए होते हैं और वो उसे अपने भीतर दिखाई देने लगता है। इस कम वक्त के लिए जब वो ईश्वर को उसके पूर्ण स्वरूप में देखता है तो उसके अंदर ईश्वर के प्रति अनन्य प्रेम पैदा होता है, उसके गुणों के प्रति कि ईश्वर सर्वज्ञानी है या ईश्वर ऐसा है जो मेरे लिए सबसे महत्वपूर्ण ईश्वर है। ये पराभक्ति का, पराभक्ति में उसको अनुभूति होती है। मतलब जो पराभक्ति है वो साधन भक्ति का रिजल्ट है, एक तरीके से हम ये कह सकते हैं। और पराभक्ति से भी उस ऊपर उसने परम भक्ति को माना है। जब साधक के लिए या भक्त के लिए ईश्वर से अलग दुनिया में कुछ भी नहीं होता, उसके लिए ईश्वर ही सब कुछ हो जाता है, तो ये परम भक्ति उसके लिए होती है। वो सदैव उसी में, उसी के चिंतन में निमग्न रहता है। तो ये हमने भक्ति के प्रकार पढ़े और रामानुज के मोक्ष के विचार का सार ये है कि वो ये मानता है कि भक्ति से ही, ईश्वर की कृपा से ही, उसके प्रति समर्पण से, आस्था से ही मोक्ष प्राप्त हो सकता है। बाकी व्यक्ति को निष्काम भाव से कर्म करने चाहिए और ज्ञान की प्राप्ति भी करनी चाहिए। तो इसी के साथ हमारा भारतीय दर्शन जो हमारा पहला पेपर है उसका सिलेबस कंप्लीट होता है। अब मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगी कि आप बाहर से, मतलब आप बाजार में जाएंगे तो आपको पिछले पाँच साल के या छः साल के क्वेश्चन पेपर्स मिलेंगे।
ठीक है, आप उन्हें खरीदिए और जो भी हमारा पैटर्न है एग्ज़ाम पैटर्न के कि छोटे प्रश्न भी आते हैं, उसके बाद बड़े प्रश्न आएँगे सबसे तो अति लघुत्तरीय होते हैं, जिन्हें आपको पचास शब्दों से, बीस शब्दों से पचास शब्दों में लिखना होता है, उसके बाद सौ शब्दों के पाँच क्वेश्चन आते हैं और उसके बाद तीन क्वेश्चन आते हैं जो आपके चार सौ शब्दों के होते हैं। छह आएँगे, उसमें से आपको तीन करने होंगे। तो आपको उसमें पेपर का पैटर्न कैसा होता है, ये आपको पता चल जाएगा। तो आप ये पाँच साल के क्वेश्चन पेपर खरीद के लाइए। किताब मैंने आपको बता दी है कि भारतीय दर्शन की रूपरेखा हरेंद्र प्रसाद सिन्हा, ये किताब आप मार्केट से ले लीजिए, आपको आसानी से मिल जाएगी। इससे पहले मैंने ग्रुप पे नाम भी दिया था। ये किताब आप खरीद के लाइए, पूरा सिलेबस आपका इसमें है। सिलेबस मैं पहले ग्रुप में शेयर कर चुकी हूँ। अब इसके बाद आप लोग क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे। अभी जो इन्फॉर्मेशन मिली है कि 18 जनवरी से कॉलेज खुल रहा है, जब हम क्लास में मिलेंगे तो आपके जो भी डाउट्स होंगे वो हम क्लास में क्लियर करेंगे। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग किताब भी खरीदेंगे, क्वेश्चन पेपर भी खरीदेंगे, अपना सिलेबस लेकर बैठेंगे और अपनी पढ़ाई शुरू करेंगे, क्योंकि आपके एग्जाम्स फरवरी के आखिर से शुरू हो सकते हैं या मार्च के फ़र्स्ट वीक से शुरू हो सकते हैं। Thanks.